हम हमेशा यह सोचते हैं कि creative पर्सन बनने के लिए कोई ड्राइंग या म्यूजिक की क्लास या कोई फाइन आर्ट्स का ग्रेजुएशन, इंजीनियरिंग का डिप्लोमा या मास कम्युनिकेशन जैसे कोर्स इनकी ज़रूरत होती है, लेकिन नहीं। कभी-कभी आपकी ज़रूरत, आपकी हालात, आपके crisis और आपके पेट की भूख भी आपको creative इंसान बना देती है। यकीन नहीं हो रहा है? Let me explain. कल मैं अपने फैमिली के साथ में आउटिंग के लिए Matheran के पहाड़ियों के बीच गया था। वहाँ पे एक आदिवासी युवक से मुझे creativity का एक ऐसा सबक मिला कि उसको देख के, सुन के मैं दंग रह गया। हुआ यूं था कि Matheran से रिटर्न आते समय एक रिवर में बहुत ही बड़ा अच्छा स्पॉट मुझे लगा, तो मेरे फैमिली के साथ में वहाँ पे मैं रुक गया। रिवर के बीचों बीच उतर के अपने बच्चों के साथ में, फैमिली के साथ में खेल रहा था, तभी मेरी नज़र एक आदिवासी युवक पे गई। वो भी नदी के बीचों बीच खड़ा था। फ़र्क ये था, मैं तो अपने शौक के चलते हुए नदी में खड़ा था, लेकिन वो अपने मजबूरी के चलते हुए। जब मैंने उससे बात की और उसे पता किया वो क्या कर रहा है, तो उसने बताया वो fishing कर रहा है। Fishing करने के कई सारे तरीके आपने सुने होंगे, देखे होंगे, चाहे वो केरला में किस तरह से fishing होती है, चाइना में किस तरह से fishing होती है, असम या नैनीताल के लेक में किस तरह से fishing होती है, आपने जाना होगा। लेकिन इस युवक का fishing करने का जो तरीका है वो मुझे बिल्कुल अलग सा लगा, creative लगा। जब मैंने उसके इस fishing करने के इनोवेटिव तरीके के बारे में उसको पूछा, मैंने पूछा कि भैया ये creative आइडिया आपको कहाँ से आया, तो उसके बाद में उसने जो जवाब दिया उसको सुन के मैं दंग रह गया। मुझे उम्मीद थी कि वो ऐसा कुछ जवाब दे देगा कि मेरे बाप दादाओं से चलता आया हुआ ये परंपरा है, मेरे अनुभव से, मेरी अकल से मुझे creative आइडिया आया। लेकिन उसने जो जवाब दिया वो ये था कि मुझे ये आइडिया मेरे पेट से आया, अपनी पेट की भूख से आया। इसको सुनने के बाद में मैं दो मिनट के लिए शांत हो गया। उसने मुझे बताया कि पानी का बहाव तेज है, नदी में जाला टिकता नहीं है, अगर मैं fishing नहीं करूंगा तो कुछ और से गुजारा करना पड़ेगा और इन बारिश के दिनों में कुछ और भी नहीं मिलेगा तो शायद भूखा सोना पड़ेगा। ये उसके पेट की आग थी जो उसे सोचने पे मजबूर कर रही थी। ये उसकी पेट की वो भूख थी जो उसे creative, अच्छा creative बेहतर इंसान बनाने के लिए मजबूर कर रही थी। उसने क्या किया, किस तरह से वो fishing कर रहा था, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ।
Matheran के पीछे साइड में दोधानी नदी के पास में मैं बैठा हूँ। मेरे साथ में बैठे हैं Budhiya चौधरी साहब। Budhiya जी नमस्कार।
नमस्कार।
अच्छा Budhiya जी, ये जो आपका जो, अ, मछली पकड़ने का ये जो तरीका, ये ट्रेडिशनल तरीका है?
Matheran के पहाड़ियों के पीछे गाड़ेश्वर नाम का एक डैम है। इस डैम के बैक वाटर्स में कई छोटी-छोटी नदियां आकर मिलती हैं जिनमें थोड़ी बहुत मछलियां भी होती हैं। यहाँ के लोकल आदिवासी इन मछलियों पे अपना गुजारा करते हैं। पहले तो पत्थर और नदी किनारे की घास को काटकर पानी में एक बांध बनाया जाता है और छोटी सी ओपनिंग छोड़ दी जाती है।
इस ओपनिंग वाले हिस्से में हाथ से बुना हुआ जाल कुछ इस तरह से बिछाया जाता है कि वो बिल्कुल फनेल के जैसा काम करता है। इस फनेल का जो आखिरी छोर होता है उसमें बाम्बू की छोटी-छोटी डंडियों से बना हुआ एक छोटा सा इंस्ट्रूमेंट, जिसे ये लोकल भाषा में Tonga बोल रहा था, उसको लगाया जाता है।
इस आज तो मच्छी यहाँ से जो आएगा तो ये तोंडे में चला जाएगा और वहां पे रहेगा।
हाँ। हाँ तोंडे में चले जाएगा। हाँ ये रहेगा।
और ये Tonga हमेशा पानी में डूबा हुआ रहने के वजह से वो मछलियाँ जिंदा भी रहती है, फ्रेश भी रहती है, जिसे ये भाई साहब अगले दिन सवेरे आके निकाल के घर पे लेके जाते हैं। इसने और एक तरीके के बारे में बताया जो उसने थोड़ी ही दूरी पर बना के रखा था। पानी जब ऊपरी हिस्से से नीचे गिरता है तो उस फॉल वाले एरिया को घास और पत्थर से थोड़ा एक्सटेंड किया जाता है। एक्सटेंशन वाले एरिया में बम्बू के कुछ पाइप एक लाइन में गाड़े जाते हैं, उनके ऊपर थोड़ा बहुत पत्थरों से ढका जाता है। इन पाइप्स को घास से बनी हुई छत के नीचे तक लाकर जालीदार टोकरियों में फिट किया जाता है। पानी के फॉल से बचने के लिए मछलियां जब पाइप में घुसकर नीचे आ जाती है तो टोकरियां जालीदार होने से पानी बह जाता है और ये मछलियां अंदर अटक जाती है, जिसे भाई साहब अगले दिन आकर उठाकर ले जाते हैं और इनके परिवार के लंच का बंदोबस्त हो जाता है। इस युवक का नाम Budhiya चौधरी है। Budhiya कभी स्कूल नहीं गया, किताबें नहीं पढ़ा, न्यूटन आइंस्टाइन के लॉ नहीं जानता, लेकिन Nature का लॉ Budhiya बहुत अच्छे तरीके से जानता है। और बातों बातों में Budhiya ने बहुत बड़ी सीख मुझे दे दी है, वो यानी कि real creativity happens when you are in crisis. I repeat, real creativity happens when you are in crisis. आप जब तक प्रॉब्लम में नहीं पड़ोगे या किसी और के प्रॉब्लम को अपना समझकर महसूस नहीं करोगे, तब तक उसका creative सॉल्यूशन आप नहीं निकाल पाते हो। आप चाहे बिजनेस कर रहे हो, नौकरी कर रहे हो, आप जिन्हें सर्व करते हो उनका पेन, उनका प्रॉब्लम आप अगर महसूस करो तो उसका creative सॉल्यूशन आप बिल्कुल निकाल पाएंगे, ये बात तो बिल्कुल पक्की है। आपने भी ऐसे creativity के कई सारे एग्जाम्पल्स देखे होंगे, सुने होंगे। अगर हाँ तो नीचे कमेंट बॉक्स में बिल्कुल मेंशन करिएगा। आपका अगर यूट्यूब अकाउंट नहीं है तो Creativity Bioscope के Facebook पेज पे आप जुड़ सकते हो। माध्यम कोई भी हो, जुड़ना जरूरी है साहब, क्योंकि creativity किसी स्कूल में, किसी कॉलेज में या किसी यूनिवर्सिटी में नहीं सिखाई जाती है। ऐसे ही चीज़ों से हमें मिलती है और, और हम हमारे creative एबिलिटीज़ को एनहांस कर सकते हैं। Ganesh Gadakh signing off, tata.